हेलो बच्चों, आज मैं Arshika तिवारी फिर से आ गई हूँ। देखिए मेरा भालू है, आपको लव दे रहा है ये भालू। आज मैं आपको अकबर बीरबल की कहानी सुनाऊंगी। उसका नाम है बिना काटे लकड़ी का टुकड़ा छोटा कैसे होगा। चलिए अब हम आपको सुनाते हैं इस का ये कहानी। बादशाह अकबर अक्सर कई समस्याओं पर बीरबल के साथ चर्चा किया करते थे और साथ ही उनके बुद्धि के परीक्षा भी ले लिया करते थे। वहीं बीरबल भी हर समस्या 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 का समाधान बड़े ही रोचक तरी तरीके से करते थे। एक बार की बात है, महाराज अकबर की अकबर और बीरबल दोनों शाही बगीचे में टहल रहे थे। दोनों के बीच किसी गंभीर मुद्दे पर चर्चा हो रही थी कि तभी अचानक बादशाह अकबर दिमाग में बीरबल का की परीक्षा लेने की सूझी। बादशाह अकबर ने पास में पड़ी हुई लकड़ी एक की की ओर इशारा करते हुए बीरबल से पूछे, बीरबल एक बात बताओ, यह ये जो सामन साम, सामने सामने लकड़ी पड़ी हुई है, क्या तुम इस बिना काटे छोटा कर सकते हो? बीरबल बादशाह अकबर के मन की बात समझ गए और वो लकड़ी बादशाह अकबर के हाथ में देते हुए बोले, जी महाराज, मैं इस लकड़ी को छोटा कर सकता हूँ। बादशाह अकबर बोले, वो कैसे भोला? तब बीरबल ने वहीं पास में पड़ी हुई लकड़ी, एक बड़ी लकड़ी उठाई और बादशाह अकबर पकड़ा, को पकड़ाते हुए पूछे, महाराज, इनमें से छोटी लकड़ी कौन सी है? बादशाह अकबर बीरबल की चतुराई समझ गए और छोटी लकड़ी बीरबल को हाथ में दे दी, देते हुए बोले वाकई बीरबल तुमने बिना काटे लकड़ी को छोटा कर दिया। इसके बाद दोनों ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे। कहानी की सीख, बच्चों, इस कहानी से यह सीख मिलती है कि परे परिस्थिति चाहे जैसे भी हो, दिमाग से काम लेकर उसे बाहर निकाल के रास्ता खो खोजा जा सकता है। बाय बच्चों।